दोस्तों, Covid Test दो तरीके के होते हैं, एक antigen और दूसरा RTPCR। Antigen test क्योंकि सस्ता होता है, जल्दी किया जा सकता है, तो इसलिए चांसेस हैं कि इसकी एक्यूरेसी थोड़ी कम हो। एक सर्वे के हिसाब से Antigen test अगर हज़ार लोगों पे किया जाए और उन हज़ार लोगों में से पचास लोग कोविड पॉजिटिव पाए जाएं, तो उन पचास लोगों में से हो सकता है आठ या नौ लोग या तकरीबन रफली सेवनटीन परसेंट एक्चुअल में कोविड नेगेटिव हैं, उनको कोविड नहीं है, लेकिन रिपोर्ट में गलत पॉजिटिव दिखा रहा है। उन्हीं हज़ार लोगों में से अगर पचास पचास पॉजिटिव रिपोर्ट में आए हैं और बाकी के साढ़े नौ सौ कोविड नेगेटिव हैं, तो हो सकता है कि उन साढ़े नौ सौ लोगों में से ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट यानी कि पाँच से छः लोगों को एक्चुअल में कोविड है, लेकिन रिपोर्ट में गलत दिखा रहा है कि नहीं है। दूसरा टेस्ट होता है RTPCR, इसको गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट भी कहते हैं और ये काफ़ी एक्यूरेट होता है। ये अगर ठीक से किया जाए तो इसकी एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट तक हो सकती है, लेकिन कई केसेस में ये भी गलत रिपोर्ट देता है। इसके पीछे कई फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे कि जिसने ये टेस्ट किया है उसने ठीक से किया है या नहीं किया, सैंपल लेने के बाद किस टेम्परेचर पे उसको स्टोर करके रखा है, और जो पेशेंट है वो किस टाइमिंग पे ये टेस्ट करवा रहा है, इन्फेक्शन के बहुत जल्दी, इन्फेक्शन होने के बहुत देर बाद, ये सारे फैक्टर्स भी डिपेंड करते हैं अगर टेस्ट रिपोर्ट गलत आती है। तब क्या हो जब आपका RTPCR तो नेगेटिव आ रहा है, दिखा रहा है कोविड नहीं है, लेकिन आपके पास सारे symptoms हैं कोविड के। उस सिचुएशन में जो नेक्स्ट लॉजिकल स्टेप होता है वो होता है CT scan. CT scan में कंप्यूटेड टोमोग्राफी के ज़रिए एक ऐसी मेडिकल इमेजिंग टेक्निक का यूज़ होता है जिसके ज़रिए आपकी चेस्ट का काफ़ी डिटेल डायग्नोसिस किया जाता है और उससे कोविड डिटेक्शन किया जा सकता है और उसी हिसाब से फिर डॉक्टर्स आगे ट्रीटमेंट करते हैं। अगर आपको ये जानकारी लगी कि Zaroorihai तो इसको लाइक भी कीजिए और Share भी कीजिए ताकि और लोगों तक भी ये पहुंचे। Thank you.